गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं बियल अगरवाल आपको आज इस लिक्चर में अकाउंटेंसी क्लास 11 का एक चेप्टर जर्नल जर्नल एंट्री का एक प्रब्लम सुल्व करके समझाने का कोशिस करूंगा, उमेद करूंगा आपको जरूर से जरूर समझ में आएगा यह रग दिया आपके सामने एक प्रब्लम, जर्नलाइज दफालोइंग ट्रांजेक्शन्स इन दफुक्स ओफ मिस्टर गुः, ठीक है अम लोग जर्नल करेंगे, तो जर्नलाइज दफालोइंग ट्रांजेक्शन्स इन दफुक्स ओफ मिस्टर गुः, ठीक है जर्नल एंट् का transaction दिया है एक एक transaction को देखिए started business with cash 50,000 तो हम लोग Mr. Guha के तरफ से business transaction को record करेंगे तो started business with cash तो business start किया गया cash के साथ तो business में आया cash cash real account comes in अब proprietor से आया proprietor that is owner personal account giver है तो started business with cash तो इसमें हो गया आपका cash debit capital credit ओके तो business started with cash में cash आया तो cash debit capital credit नमबर देट 3 को cash deposited into bank हम लोग bank में पैसा deposit कर दिये अगर bank में पैसा जमा करेंगे तो cash हमारे यहां से चला जाएगा real account goes out तो cash चला गया cash credit हो गया bank में गया bank personal account receiver है तो bank debit हो जाएगा तो entry हो गया आपका cash deposited into bank में bank debit cash credit ऐसे करके एक एक transaction को सोचेंगे उसके बाद फिर उसका entry record करके दिखा देंगे purchase goods अगर हम लोग goods purchase करते हैं तो purchase हम लोग के लिए expense है nominal account है तो हम लोग को purchase डेविट करना होगा पर्चेज हम लोग के लिए expense है nominal account है तो purchase डेविट करना होगा चेक दिये हैं चेक मने payment cash में नहीं देके चेक से दिये हैं तो bank आपका credit हो जाएगा यहां देखिए purchase किये हैं लेकिन इस बार goods नहीं खरीदे मशीन खरीदे हैं रियल अकाउंट है मशीन हम लोग का assets है हम लोग machine purchase किये हैं अगर machine purchase करेंगे तो हमको entry में machine को डेविट करना होगा इस बार पैसा पे किये हैं तो cash credit हो जाएगा तो इन दोनों में different समझ यह पहले अगर हम लोग goods purchase करते हैं तो purchase हम लोग का expense है nominal account purchase को debit करेंगे अगर हम लोग purchase goods के अलावा कोई दूसरा चीज purchase करते हैं जैसे machine purchase किये तह machine हम लोग के real account assets है तो purchase नहीं लिखे machine लिखेंगे यहां payment check से दिया गया था तो bank लिखे यहां payment cash से दिया गया है तो cash लिखेंगे ओके यह देखेंगे paid rent आईए देखे paid wages rent भी हमारा expense nominal account wages भी expense nominal account तो nominal account डेविट होता है तो first वाले में rent डेविट होगा second वाले में wages डेविट होगा यहां payment का तरीका देखे चेक है चेक है तो हमारा credit हो जाएगा bank और यहां payment का तरीका देखे cash है तो credit हो जाएगा cash इन सब्सक्राइब तो फिर से आप देख लो यहां पर जैसे rent है wages है rent भी हमारा expense nominal account wages भी expense nominal account तो जब हम लोग expense pay करेंगे तो जीस expense को pay करेंगे उसका नाम debit कर देगे payment का तरीका अगर check यूज करते हैं तो bank credit करेंगे अगर cash यूज करते हैं तो cash credit करेंगे तो entry हो जाएगा rent debit bank credit wages debit cash credit ओके अब यहां देखो sold goods यहां भी देखो sold goods यहां फोर cash मिस्टर मंडल को बेचा है नाम दिया हुए cash नहीं बोला है तो यह credit हो गया तो इसका मतलब हम लोग goods को बेचे हैं यहां purchase किये थे तो purchase expense डेविट था यहां sold किये हैं तो sales हमारा income होता है sales income nominal account credit होगा तो दोनों transaction में sales credit होगा यहां बेचे तो पैसा मिला cash comes in real account comes in तो cash डेविट हो गया मंडल को यहां sale किये मंडल personal account receiver है तो मंडल को डेविट कर देगा है तो इसको बोलते हैं हम लोग cash sale इसको बोलते है credit sale तो sale का transaction में sale को तो credit करना ही पड़ेगा क्योंकि sales income nominal account credit होता है cash बेचे तो पैसा मिला cash डेविट आप credit में बेचे हैं तो person, data, customer वो receiver है उसको डेविट कर देगे यहां देखो विड्रिव cash from bank याद रहे पैसा bank से विड्रिव किया गया है personal use personal use के लिए पैसा विड्रिव करने का power proprietor को होता है owner को होता है तो personal account उसका नाम होता है drawing तो उसको हम लोग drawing debit करते हैं क्योंकि proprietor पैसा विड्रिव किया है अगर वो पैसा bank से विड्रिव किया है तो bank credit होगा अब cash से विड्रिव किया है तो cash credit होगा लेकिन जब भी drawing होगा proprietor पैसा विड्रिव करेगा तो हम लोग को drawing को ही debit करना है cash विड्रिव करेगा तो cash credit अब bank से विड्रिव किया है तो bank credit ओके यहां देखे goods return by मंडल यहां देखो मंडल को हम लोग goods बेचे थे goods अगर बेचे थे तो sales sales credit होता है अब यही goods मंडल वापस कर गया तो उसको बोलते है sales return उसको बोलेंगे sales return तो उसको debit करना होगा आये goods वापस कौन किया मिस्टर मंडल यहां giver है तो उसको credit कर देंगे अब goods वापस आया है sales return डेविड कर देंगे sales जब किये थे तो sales credit था वापस आगया तो डेविड करती है तो यह हो गया आपका transaction का analysis एक एक transaction को आपको ध्यान से पढ़ना होगा फिर से एक बार देखो started business with cash बिजनेस में पैसा आया cash डेविड देने वाला था owner, proprietor, capital that is personal account giver, capital credit बैंक में पैसा जमा किये cash चला गया cash credit हो गया cash bank में गया बैंक यहां receiver है डेविड हो गया जब goods purchase करेंगे तो purchase डेविड चेक दिये थे इसलिए bank credit अगर हम कोई भी expense pay करते हैं तो expense को डेविड कर देंगे nominal account चेक दे रहा है तो bank credit cash दे रहा है तो cash credit अगर हम sale करते हैं दो दो transaction है तो sales मेरा income nominal account journal entry में sales को credit कर देंगे अब cash में बेचे हैं तो cash comes in debit कर देंगे अगर हम credit में बेचे हैं तो personal account receiver है डेविड कर देंगे bank से पैसा निकाला personal use personal use को drawing बोलते हैं पैसा bank से निकाला इसलिए bank में credit जो हम मिश्टर मंडल को sale किये थे मिश्टर मंडल वापस कर गया वापस कर जाने से sales return sales return डेविट हो जाएगा मिश्टर मंडल गीवर है क्रेडिट हो जाएगा तो यह हुआ transaction चलिए इसको journal के रूप में लिख जोते हैं ओके यह रख दिये form में गुआ के लिए बनाना है तो in the books और मिश्टर गुआ जार्नल यहां date देंगे पर्टिकुलर लेजर फोलियो डेविट का अमाउन डेविट में क्रेडिट का अमाउन क्रेडिट में पहला transaction था started business with cash अगर हम लोग cash में business को start करते हैं तब cash आया cash डेविट from owner आया that is capital credit date है 2013 November 1 ओके यहां पहले date देते हैं 2013 2013 November 1 the cash account debit cash account debit amount था उसका पचास जार्न थोड़ा से gap देके लिके लिकेंगे and to capital account वो भी पचास जार्न इसको छोटा सा एक narration देना होगा business started with cash तो अगर business start किया जाए तो journal entry हो गया cash account debit to capital account cash आया cash debit capital credit अब इसको यहां पे एक बार close करते हैं इंट्री जिससे separate दिखाई दे ओके अब इसके बाद आप transaction देखो तीन तारिक cash deposited into bank पैसा bank में जमा किये 25,000 तो cash हमारे घर से चला गया bank में गया तो bank account debit okay यहां तीन को लाते हैं bank में पैसा गया तो bank account debit amount है उसका 25,000 पैसा जमा किये हैं to cash account amount 25,000 इसको भी narration देना होगा cash deposited into bank bank में पैसा जमा हो गया cash deposited into bank फिर से इसको close करते हैं एक entry करेंगे उसको close करेंगे ठीक है तो first business start हुआ तो cash to capital bank में पैसा जमा किये bank to cash ओके यहां देखिए 7 को purchase goods by check goods खरीदे हैं payment check से दिये हैं amount है 10,000 तो goods खरीदे हैं तो purchase debit a check दिये हैं तो bank credit यहां लिखते हैं date है उसका 7 purchase account debit amount at 10,000 तो bank account 10,000 तो bank account 10,000 नारेशन देते हैं goods purchased by check हम लोग goods खरीदे हैं with the help of check तो goods purchase करेंगे तो purchase तो debit हो जाएगा आप payment check के थू दिये हैं इसलिए bank credit हो गया ठीक है तो तो ऐसे तीन इंट्री हुआ और आगे बढ़ते हैं इसके बाद आप 9 को देखो इस बार भी purchase है लेकिन purchase के machine गुट्स खरीदने से purchase debit होता है लेकिन इस बार machine खरीदे तो machine debit होगा ओ भी cash में खरीदे हैं amount again इसका भी amount 10,000 है machine purchase करेंगे machine real account assets है तो machine purchase किये तो machine account debit करना होगा that is machine account debit 10,000 पैसा cash में दिये हैं to cash account 10,000 नेरेशन देंगे machine purchased in cash तो अगर हम लोग machine purchase करते हैं तो machine लिखना होगा furniture purchase करेंगे तो furniture लिखेंगे cash दिये तो two cash ओके तो machine account debit two cash उसको भी separate कर दिये अगला transaction देखते हैं number 10 यहाँ देखे paid rent rent दिये है rent हमारा expense nominal account debit होगा आप payment दिये हैं चेक से मने bank credit होगा 2000 रुपया ठीक है तो date आते हैं 10 rent पे की है rent is our expense हमेशा डेविट होगा rent account डेविट 2000 चेक दिये है इसलिए two bank account credit में 2000 रेंट पेट बाइच रेंट पेट बाइच रेंट दिया गया किसके हिल से चेक दिया गया for rent रेंट हमारा expense है तो rent account debit two bank okay इसके बाद एक दूसरा expense और है आप देखो यहां देखो 15 को wages दिये हैं कि रेंट की तरह यह भी एक expense है लेकिन वेजेज इस पर cash में दिये हैं 5000 तो वेजेज पे किया है वेजेज nominal account expense debit होगा तो एंट्री हो जाएगा वेजेज account debit cash दिये हैं तो to cash account amount 5000 इसका narration होगा wages paid in cash तो अगर हम लोग कोई expense pay करते हैं तो expense को debit करते हैं payment अगर cash हुआ है तो cash credit होगा अगर check से payment हुआ है तो bank credit होगा जैसे अब देख सकते हो rent account debit to bank or wages to cash यहां देखिए 18 को good sold किया है cash sales हमारा income है nominal account credit होगा तो cash में बेचे हैं तो पैसा आएगा तो cash debit होगा और sales credit होगा तो यहां पर वो date है आपका 18 date है 18 cash account debit पैसा आया to sales account amount है आपका 12,000 ओके तो goods बेचे पैसा आया तो यहां narration देंगे goods sold in cash goods sold in cash अब यहां पर अपना space complete हो गया यह page over हो गया तो हम इसको यहां पर छोड़ते हैं छोड़ने के लिए आप चाहो तो एक rule follow कर सकते हो इसको एक बार आप plus करना है इसको एक बार plus कर दीजे cfbf बोलते हैं इसको carry forward करना होगा ठीक है तो जब page complete fill up हो जाए तो page change करना है तो इसको plus करके cfbf कर देंगे पचास अपचीस 75, 1085, 1095, 1 लाग 2000, 1 लाग 14,000 होता है तो इसको लिखते हैं टोटल cf, cf मतलब carry forward 11400, 11400, 11400, 1 लाग 14,000 यह है क्या एक्ष्वली डेविट का टोटल डेविट में, क्रेडिट का टोटल, क्रेडिट में यह टोटल अब next page में cf है तो next page में bf बना देंगे ओके प्रिविएस पेज का टोटल कैरी करके लाएंगे टोटल bf 11400, 11400, 11400, लास्ट पेज में जो टोटल था उसको फ्रेश नए पेज में ले आए यह देखिए cf आप उसको बना दिये bf डेट था 2013 नवंबर ओके तो हम लोग पहुंच गये थे 18 तक 22 में देखिए फिर से sold goods से मंडल को इसका मदब यह क्रेडिट सेल है मंडल यहां हमारा customer receiver है debit हो जाएगा अज सेल्स किये तो सेल्स income, revenue account, income, nominal account, credit हो जाएगा date है इसका 22 Mr. मंडल account debit to sales account Mr. मंडल को जो goods बेचे है उसका value 5000 है नरेशन हो जागा goods sold to Mr. मंडल on credit लिख देते हैं Mr. मंडल को हम लोग goods बेचे है on credit का मतलब हुआ पैसा बाद में देगा due रहेगा तो Mr. मंडल personal account receiver debit करती है तो Mr. मंडल account debit to sales यहाँ देगे 25 को bank से पैसा निकाला गया personal use personal use के लिए पैसा विड्रीव करने का rights, power, proprietor के पास होता है उसको हम लोग drawings बोलते हैं तो 25 drawings हमेशा debit होता है तो drawings account debit पैसा bank से निकाला था तो to bank account amount है इसका 2000 narration होगा withdrawn from bank for personal use personal use के लिए पैसा proprietor विड्रीव कर सकता है अब proprietor जब पैसा विड्रीव करेगा तो उसको drawing गोलेंगे drawing debit अब bank से पैसा विड्रीव किया था इसलिए bank credit ओके लास्ट ट्रांजेक्शन मिस्टर मंडल जिसको हम लोग गुड्स बेचे थे वह थोड़ा सा स्टॉक 1000 का return कर गया तो बेचा हुआ goods वापस आया तो sales return sales credit होता है अब sales return को डेविट कर लेंगे तो लास्ट ट्रांजेक्शन देट है आपका तीस तारीप देट थर्टी sales return account डेविट to mister मंडल account amount है आपका 1000 goods return by mister मंडल मंडल goods वापस कर गया तो goods returned by mister मंडल यहां transaction complete हो गया that is problem complete solve हो गया अब last में journal को total करके छोड़ दिया जाएगा यह rules में है कि total करना चाहिए page बदलेगा cfbf complete हो जाएगा तर टोटल transaction को record कर देंगे journal entry पहले डेविट लिखते हैं उसके बाद credit ठीक है उम्मीद करते हैं आपको journal fifth entry आपको जरूर प्रूर समय में आया होगा okay thank you bye को जाएगा झाल